नमस्कार, राम राम। आप देख रहे हैं Pahari Ecpress News. तमाम दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। जो दर्शक हमारे नहीं हुए उनका भी हम हार्दिक स्वागत करते हैं। हमारी टीम इस वक्त Bara Dari ब्रिज के पास नीचे दरिया चिनाब के ठीक पीछे देखेंगे तो ये ब्लॉक नंबर 26 है, mining ब्लॉक नंबर 26 है। और इसके आप देखेंगे जस्ट लाइक राम सेतु की तरह, ये मैं कैमरामैन को मेरे पीछे देखिएगा, ये आज अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर दरिया का पानी डैम ने छोड़ दिया, जिसके कल तो गाड़ियां वगैरह, गाड़ियां घोड़े सब लगे हुए थे इस डाइवर्शन को, दरिया चिनाब को डाइवर्शन को दूर करने के लिए। ये यहाँ से, यहाँ मेरे कैमरा को दिखाएंगे कि ये जो, ये, ये जो है, ये था जस्ट लाइक राम सेतु ब्रिज की तरह। यहाँ से अभी ये टूट गया पानी ज्यादा आने से, तो वो यहाँ करके इसको डाइवर्ट करके परली साइड से जो दरिया, जो गांव है, जो आप जंगल देख रहे हैं, उस जंगल को पास ले जाना चाह रही थी mining माफिया। लेकिन कुदरत का खेल है कि कुदरत ने इसको, आ, इसको माफ नहीं किया, मतलब इसको परमिशन नहीं दिया कुदरत ने। कुदरत ने इसको परमिशन नहीं दिया तो ये टूट करके पा, पानी छोड़ दिया और ये चलने लगा। देखिए कितना लाइफ का रिस्क है। लाइफ रिस्क को लेकर के भी mining माफिया अपने आप में करने के लिए किसी हद तक जाने के लिए तैयार है। लेकिन मैं यही बताना चाहूंगा कि ये जो पानी को डाइवर्ट अगर करेंगे, डाइवर्ट करके वो जो देख रहे हैं जंगल पनासा का एरिया देख रहे हैं, कैमरामैन को बताऊंगा कि आप दिखाएं पनासा का एरिया, यहां से पानी अगर ज्यादा आता है इसके ऊपर बांध देने से सारा पानी अंदर घुस सकता है और गांव में घुस सकता है, कुछ भी ह्यूमन लाइफ की नुकसान हो सकता है। लेकिन जो माफिया है उसको भी परवाह नहीं करा। अगर यहाँ फ्लड या बाढ़ या अचानक पानी डैम अगर छोड़ देता है तो उसके बाद क्या होता है, तो नीचे अगर देखेंगे, ये देखिए, ये जो ये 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 देखो, वो वो जो एक वहां नीचे देख रहे आदमी वो मॉनिटर कर रहा है, वो देखिए वो लक्कड़ भी कैसे दरिया से लिया जाता है वो भी देख रहे हैं। कुछ एक पहले एक, एक आदमी पहले खड़ा था यहाँ पे, हम जो तैयार नहीं थे तो वहां पे mining का एक बंदा, अब अब देखिए वो पानी कैसे पार गया होगा। क्या अपनी जान को, जान की बाजी लगा करके लोग इस तरह से mining का काम कार्यक्रम कर रहे हैं। मैं मैं इससे हम हमारी जो Pahari Ecpress News की जो टीम ये यहाँ पहुंची, हालांकि हमने आना था, हमारे सोर्स ने बताया कि यहाँ का जो mining करने के बाद यहाँ कहाँ चले जाता होगा, किस जगह में जाता होगा, ये तो एडमिनिस्ट्रेशन is best जानती है। तो आप म, मैं कैमरामैन को बताऊंगा कि दिखाएं।
का रोजगार, ये पानी का जो जरिया था।
हाँ। हाँ, ये ये देखने वाली बातें ये है कि ये काशी बट्टा के जो पब्लिक के जो लोग, जो पब्लिक थी, पानी का एक जरिया था। और मैं कैमरा को थोड़ा आस्ता आस्ता दिखाएं, कैमरामैन को कहूंगा कि जो भी जहां लाइव दिख-, दिखा रहे हैं हम, तो आस्ता आस्ता दिखाएं। तो ये काशी बट्टा का ये कहना था लोगों का। आप देखिएगा कि काशी बट्टा के लोगों को हमें संपर्क किया कि यार आप आइए, अ, कैमरा में आने, लेकिन लोग इतने माफिया, mining, mining mafia से डरते हैं कि वो कैमरा पे आने के लिए नहीं आते हैं। वो डरते हैं, क्या माफिया डरा देता है, क्या कारण है। लेकिन यहाँ हमें इतना, लेकिन चलो Pahari Ecpress News तो इससे, अ, डरने वाले तो नहीं है, लेकिन हम सच हकीकत ग्राउंड से अभी हम लाइव दिखा रहे हैं आप लोगों को। इसके बाद भी अगर ये सही है, ये ब्लॉक ऐसा काम होना चाहिए जहां इस, किसकी छत्र छाया, कौन किस छत्र छाया में ये कार्यक्रम ऐसे दरिया का, दरिया के साथ भी खेल किया जा रहा है। खेल, खेल माफिया या बोलो mining माफिया, ना जाने एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर कौन आदमी जुड़ा हुआ है, ना जाने एडमिनिस्ट्रेशन से लेके एलजी हाउस तक कौन जुड़े हुए हैं, ये तो सरकार ही जानती है और लो जो है एडमिनिस्ट्रेशन वही जानती है ऐसे क्यों कर रहे हैं। आज तो गाड़ियां यहाँ पे, अ, लगनी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पानी छोड़ने से गाड़ी नहीं लगी है। तो इसलिए हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिली थी कि आप सर अगर मायने, अगर पहाड़ी एक्सप्रेस इतना ट्रस्ट है, इतना सच्चा न्यूज वाला है, तो आप वहां जाके दिखाएं। तो हमने दर्शकों की बात को मानते हुए, हम सोर्स की बात मानते हुए हम यहाँ रियली पहुंचे। हालांकि यहाँ पानी इतना चढ़ चुका था, हमें जा-, आने के लिए, क्रॉस करने के लिए, यहाँ पहुंचने के लिए बड़ी असुविधा सा फील हुई। कहाँ से जंगल से कैसे कैसे करके यहाँ पे हम, यहाँ चारों ओर दीवार लग रखी है, जहाँ लोगों की प्रॉपर जगह है, ये दीवार थी, इस दीवार को वहां हम आए और ये दीवारें लगी हुई थी साइड में, इसको कैसे कैसे वहां पानी था, वहां फंसे हम लोग, बीच दरिया में अंदर गिर गए। उसके बाद गिरने के बाद फिर हम लोग वहां कपड़े चेंज किए हम लोगों ने। उसके बाद करने के बाद हमारे मोबाइल तक भी यहाँ, क्योंकि इतना पानी यहाँ पे था। तो ये, ये कहानी, ये हमें, हमें ये चीज का दर्शकों से अपने वादा किया था कि हम हमेशा ग्राउंड की रिपोर्टिंग करेंगे, हमेशा ग्राउंड दिखाएंगे, चाहे हमें माफिया से हमें कोई डरना नहीं है। दर्शक से भी मैं ये प्रार्थना करूंगा, यहाँ जो लोकल जो बीडीसी डीडीसी कैसे डरे हुए हैं कि बिल्कुल भी कुछ हमारे बं-, बंधु जो वो भी एक्चुअली सच नहीं दिखाते। हम लोग कहाँ से, जम्मू से चलते हैं, यहाँ पे साइड में आते हैं, यहाँ दिखाते हैं। ऑलमोस्ट हमारी टीम जम्मू में ही रहती है, जम्मू दफ्तर में फंक्शनिंग करती है। तो रियासी में हम कभी पार्ट टाइम आते हैं, जब बड़ी लोग हमें, अ, प्रेशराइज करते हैं कि सर आपके अलावा कोई न्यूज़ नहीं दिखाएगा। मैं ये नहीं कहता हूं कि बाकी वाले नहीं दिखाए, बाकी वाले के विचार दिखाते हैं, ये लोगों का विचार हमें आप लोगों को प्रैक्ट कर रहे हैं कि बाकी वाला भी मीडिया हमारा रियासी में अच्छा है, वो भी दिखाते हैं, पर चलिए कोई नहीं दिखा रहा है, कोई दिखा रहे हैं, इसका कोई मैटर नहीं रखता।
तो ये ये मैं कह रहा हूं कि ये ये जो ये जो हकीकत जो, मैं फिर कैमरामैन को बताऊंगा, दिखाएं, ये देखो हकीकत, दरिया चनाब का कैसे डाइवर्शन किया हुआ है। ये देखिए, ये तो आज तो चलो मैंने उधर से तो पार तक डाइवर्ट हो चुका था, कल से यहाँ काम शुरू होना था, कल से यहाँ से रेता बजरी जो भी मटेरियल उठाने का काम शुरू होना था, लेकिन इनको कुदरत ने भी अनुमति नहीं दिया है। कुदरत की मार, मैं तो कहता हूं, मैं उनसे हाथ जोड़ के करता हूं, भाई कुदरत से डरो, ये पैसा कोई ज्यादा पैसा मायने नहीं रखता है। कुदरत कुदरत के साथ भी चलो और रूल रेगुलेशन एसओपी के साथ चलो। mining की रूल रेगुलेशन की धज्जियां उड़ाई जा रही है डिस्ट्रिक्ट रियासी के अंदर, ये तो हम दावे से कह रहे हैं, आप आप दर्शकों को कह रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को कह रहे हैं। क्या ये रूलिंग में है क्या? अभी इतना पानी आ रहा है गर्मी, क्या रूल में है? मुझे तो नहीं लगता है कि आप, मैंने भी किसी भी mining की किताब बुकलेट को भी देखा है, वहां तो मैंने किसी चैप्टर में नहीं देखा है कि आप डाइवर्ट करके कुदरती जो नेचुरल पानी को डाइवर्ट करके आप उसी तरह से वहां से mining करें। ये मैंने किसी किताब में नहीं पढ़ा, लेकिन रियासी की किताब में शायद mining के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी किताब में शायद कोई ऐसा होगा, मैं मैं तो जानता नहीं हूँ। अगर ऐसा होगा तो अपना इसको पेज को शेयर करें कमेंट बॉक्स में, हाँ ऐसा रूल है कि माइन के mining का पानी को डाइवर्ट कर सकते हैं, तो हम ठीक है, तो कम से कम दर्शक अवेयरनेस हो जाएंगे कि अगर ऐसा रूलिंग है कि इस रूलिंग में ऐसा पानी चलते दरिया को डाइवर्ट करके हम जब mining का अनुमति दे सकते हैं, तो मैं हमें कोई इससे ऑब्जेक्शन नहीं है। ठीक है, अगर ऐसा कोई रूल रेगुलेशन है, अगर डाइवर्ट करके चलता है तो ठीक है, सरकार का रेवेन्यू आता है, हम सरकार के कोई खिलाफ नहीं है। हम सरकार को ये चाहते हैं कि जो जितना जित, हमारा यही कहना है कि सरकार के पास रेवेन्यू ज्यादा से ज्यादा है, लेकिन सरकार जो कि आंख जब बंद कर देती है, उससे आप, कल हमारे तारिक भट्ट सर ने बोला था, लाखों करोड़ों टन का माल लग गया है, अगर अब नापा जाए, उन्होंने ये भी बोला कि यहाँ पे एक कंडा लगा हुआ था रेत बजरी के, लेकिन वो कंडे का चलो हम लोग आ, कभी फिर से आ, इसकी रिपोर्टिंग करेंगे सेपरेटली कि क्या कंडा वो लगा हुआ है, तो उसको यूटिलाइजेशन mining mining वाले क्यों, mining वाले कंट्रैक्टर क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि अगर वो उसको करेंगे तो गवर्नमेंट के रेवेन्यू ज्यादा देना पड़ेगी, और गवर्नमेंट रेवेन्यू जब ज्यादा देना पड़ेगी तो शायद ठेकेदारों को थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी। मैं फिर कैमरामैन को कहूंगा आप नजदीक दिखाएं, ये दिखाएं सबसे सबसे नजदीक ये वाला राम सेतु, राम सेतु लाइक राम सेतु ब्रिज, जैसे राम ने राम सेतु जाके पत्थर में डाले थे, तो ये भी पत्थर शायद मेरे ख्याल mining mining माफिया इसको राम सेतु ब्रिज बनाना चाहता होगा कि आर पार करके अगर उनकी चले तो शायद दरिया को भी बंद करके mining शुरू कर दें। लेकिन कुदरत है तो कुदरत की पावर है तो वो ऐसा करने नहीं देंगी। कुदरत इतना बहुत पावर है और वो वो कुदरत ने बाढ़ की तरह उनको बहा करके ले गई। कुदरत तो जानती है ना कि ये काम गलत है तो गलत है। कितनी अगर अंजी में आगे देखोगे तो अंजी ऊपर से ऊपर देखोगे, आगे जाके अंजी के देखोगे खड्डे तो बेहद
कितनी बड़ी बड़ी मशीनें लगी होंगी इस बांध को बनाने में और कैसी इनकी
हम्म।
मैं मैं कहना चाहता हूं कि कितनी यहाँ पे पूरे दरिया को डाइवर्ट करने के लिए कितनी बड़ी बड़ी मशीनें, अब देखें कि जो जहां कोई छोटी मशीन है, इतना बड़ा बड़ा बांध नहीं बना सकते। कितनी, मतलब कि कितना माफिया का घटिया सोच और पैसे को लेकर के कितना, अब इसमें इतना कोई आसान आदमी, कोई नॉर्मल आदमी इसको डाइवर्ट, दरिया को डाइवर्ट नहीं कर सकता। दरिया को डाइवर्ट करके भी पैसा निकालने चाह रहे हैं आप लोग, तो भाई इसके लिए मेरा तो, हमारा तो इतना ही कर्तव्य बनता था कि यहाँ आपको लाइव दिखाया जाए, क्योंकि लाइव दिखाने का मेरा मकसद यही था कि ये ना कहे कि ये ये जो चैनल है ये कोई एडिटिंग एडिटिंग करके कहीं और की वीडियो ला के डाल के ये डाल रहा है और एडमिनिस्ट्रेशन या किसी को, हमारा हमारा मीडिया का, मेरा Pahari Ecpress News के कोई ऐसा मुद्दा नहीं है। हम कभी एडमिनिस्ट्रेशन को नीचा नहीं दिखाना चाहते हैं, ना हमने एडमिनिस्ट्रेशन अगर हालांकि हमारी डीसी मैडम अच्छा काम करी, लेकिन जो हमारे सोर्स कह रहे हैं, डीसी मैडम भी बहुत मजबूर है इस चीज के लेकर के, क्योंकि वो काम बहुत अच्छा कर रही हैं, सभी कह रहे हैं काम अच्छा कर रही है, लेकिन कुछ अंडर प्रेशर में वो ऐसे कुछ आ, काम करने में थोड़ा सा असफल रहती है कि नहीं रहती है, वो मुझे नहीं जानकारी है। लेकिन ऐसे लग रहा है लग रहा है दुनिया जनता ये कह रही है कि डीसी मैडम अच्छा काम कर रही है, बट यहाँ कोई ऐसे काम, चंद एक कामों को शायद हम भी चाहते हैं कि इग्नोर करी होगी तो मजबूरी हो सकती है, हम उससे हम कभी उसको प्रतिक्रिया नहीं करेंगे, वो एडमिनिस्ट्रेशन अफसर है। लेकिन ये कहना हम जरूर जाएगा, हमें दुख ये होता है कि जनता का पैसा, जो जनता का पैसा है, जो टैक्स का पैसा है, गवर्नमेंट अगर रेवेन्यू बनाए तो डेवलपमेंट होगा, अगर डेवलपमेंट डेवलपमेंट होगा तो हम लोगों को रोड, बजरी, रेता, बजरी बल मिलेगी। लेकिन अगर माफिया ही सारा खा के लेके जाएगा, अगर एक, एक लाख टन का रेता अगर निकालते हैं तो वो दस टन रेता ही शो होता है रिकॉर्ड में, तो ये सबसे बड़ा सरकार का लॉस है। इस लॉस को रिकवर कैसे करना है, इसके लिए कोई ऐसा ईमानदार आना चाहिए। हमें उम्मीद है कि डीसी मैडम काफी ईमानदार अफसर है, जरूरी इसके ऊपर हमारी इस रिपोर्ट के ऊपर जरूरी कार्रवाई करेगी। डीएमओ साहब भी बेचारे ईमानदारी हैं, हम कहते हैं क्योंकि वो भी जरूरी इसके ऊपर कार्रवाई करेंगे कि क्या ऐसा रूल में है। अगर मैं तो डीएमओ सर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि सर अगर आपको इसके चीज का रूल रेगुलेशन है तो आप अपना एक उसको पेपर में कमेंट बॉक्स के अंदर आप शेयर कर सकते हो, क्योंकि ताकि लोगों को हो सकता है कि हम लोगों को इसको कोई मिस्टेक हो रही होगी तो वो करेक्शन हो जाएगी, ताकि वहां नहीं ऐसा रूल। अगर आप इसके ऊपर अपना रूल रेगुलेशन का पेज अगर शेयर नहीं करते हैं तो इसका मतलब है कि ये रिपोर्ट ठीक है और आप लोग फिर इसको मजबूर हैं कि जो नहीं कर पा रहे हैं, वो चुप साइलेंट बैठे हुए हैं। मेरा ये रिक्वेस्ट, मैं एडमिनिस्ट्रेशन से रिक्वेस्ट करूंगा, ये क्या जो हम रिपोर्ट दिखाया क्या ये सही है कि गलत है? आप अपना comment, valuable comment plus अगर कोई रूल की कॉपी है, <clears throat> जो उसकी शेड्यूल की एसओपी की आउटस्टैंड जो स्टैंडिंग ऑर्डर जो होते हैं mining के, अगर उसकी कोई कॉपी पेज है तो आप इसको जरूर शेयर करिए, ताकि ताकि जनता को पता लगे, क्योंकि जनता ज्यादातर पे माइन mining माफिया को कोसती ज्यादा, लेकिन मैं हम जहाँ हम कोसते जाए, यहाँ ठेकेदार, हमें ठेकेदार से कोई कोई हमें दुश्मनी नहीं है किसी ठेकेदार से। ठेकेदार आए, अपना जो जायज होता है वो कमाए और गवर्नमेंट के रेवेन्यू, लेकिन ज्यादातर गवर्नमेंट को भी जाना मिलना चाहिए। गवर्नमेंट का हमारा मकसद है गवर्नमेंट के भी रेवेन्यू मिलना चाहिए। अगर गवर्नमेंट की इस तरह से इस तरह से लॉस लॉसेस होगा, इस तरह से इस तरह से लॉसेस होगा तो किस तरह से गवर्नमेंट का इसको लॉस होगा, ये तो भाई जो सरकारी तंत्र है, जो सैलरी लेते हैं, हम तो विदाउट सैलरी है। मैं दिखाना चाहूंगा, ये देखो, इस ये दिखाएंगे। ये मैं एक चीज और कहना चाहूंगा, अभी अभी दिखाया उन्होंने कि जो ये जो पानी है, कुदरत पानी है, इसको भी डाइवर्ट करने की पावर इन माफिया को मिल गया है। देखिए, देखो पानी, देखो कितना सुंदर हवा, यहाँ खड़े होने के एक घंटे में अगर आदमी एक घंटा हो तो ठंडा हो जाता है, कूलिंग, जस्ट कूलिंग, मतलब कि एक बर्फ की तरह कूल हो जाता है इंसान की बॉडी को। अभी ये इसकी पावर भी उन लोगों को किस माफिया ने कैसे दिया हुआ है, ये हम तो नहीं जानते हैं, लेकिन पावर तो दिया हुआ है, ये तो सत्य है, सत्य लाइव दिखाया हमने कि ये ये पावर तो जबरदस्त उनको दिया गया है और उस पावर को वो किस तरह से मिसयूज हो रहा है इस इसमें मैं तो नहीं जानता हूँ। मैं फिर लास्ट में रिक्वेस्ट करूंगा, दर्शकों को रिक्वेस्ट करूंगा कि आप के पास भी, हमारे दर्शक भी रियासी डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत नॉलेजेबल लोग हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, जो एडवोकेसी है हमारी रियासी की, उनको भी नॉलेज है, उनके पास भी अगर कोई रूल की बुक्स वगैरह है इस विषय में तो जरूर शेयर करें। अगर ये गलत न्यूज़ है तो तो भी आप शेयर करें, तो भी हमें गाइड करें कि नहीं भाई ये आपने गलत न्यूज़ लगाया, तो आगे से हम लोग भी सीख लेंगे आप लोगों से, खास करके एडवोकेसी रियासी जो कोर्ट में जो हमारे एडवोकेट साहबान हैं वो भी बहुत, क्योंकि सबसे ज्यादा नॉलेज, सबसे ज्यादा रूल रेगुलेशन उनके पास होते हैं। क्या कोई भाई ऐसा कोई एडवोकेट रियासी का है कि जो इस न्यूज को देखने के बाद इस इस रिपोर्ट को आ, किस तरह से अपना व्यू वैल्यूएबल कमेंट देता है, क्या ये रिपोर्ट सही है कि गलत है? क्योंकि आप लोग ही इस चीज को सिद्ध कर सकते हो कि ये रिपोर्ट सही है कि हमने गलत दिखाया, या एडमिनिस्ट्रेशन इसको सही है कि गलत दिखाया है। अगर गलत दिखाया है तो भी हम लोग सीख जाएंगे, हाँ आगे इन फ्यूचर में हम अपना रूल रेगुलेशन किसी कंसल्टेशन करके आएंगे। लेकिन पर मुझे लगा नहीं है कि ये इस तरह सा लाइफ रिस्क, ये तो चलो अचानक छोड़ दिया, अगर उनको पता नहीं होता, अगर डैम ऊपर से पानी छोड़ देता अचानक और ये जहां मशीनें लगी होती तो पता नहीं ना जाने कितनी यहाँ मौतें हो जाती। तो फिर फिर वही आ, क्या करना है, पर्दा, पर्दे पे पर्दा, पर्दे पे पर्दा डालना है और बचाना है।
ठेकेदार को बचाना है और सबको बचाना है और बाकी बाकी में जो चले गए, जो लॉस हो गया वो चला गया। भाई अभी क्या करना, ये कुदरत थी, चला गया। चलिए मैं इससे ज़्यादा और नहीं कहेंगे। मैं लास्ट में फिर अपने दर्शकों को कहूँगा कि आप भाई इस रिपोर्ट को देखने के बाद, जो दर्शक हमारे नहीं भी है, वो फॉलो करना, चैनल को फॉलो करना नहीं भूले। वो आपकी प्राइम भले के ड्यूटी है कि आप उसको चैनल को फॉलो करें। और चैनल को फॉलो करते ही हम लोगों को दुगनी पावर मिल जाता है और फिर हम इससे विदाउट एनी हेजिटेशन हम अपना समाचार न्यूज़ आप लोगों तक पहुंचाते हैं। प्लीज़ शेयर करना, कमेंट करना और अपना वैल्यूएबल कमेंट करना, क्या रिपोर्ट सही है गलत है, इसको ना भूलें। क्योंकि आप लोगों के मार्क, आप लोग हर एक हम दर्शकों का रिमार्क्स को हमारा चीफ एडिटर और डायरेक्टर पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद उसके बाद इम्प्लीमेंट करते हैं और उसके बाद हम हर हर लिहाजे से उसको ऊपर अमेंडमेंट और उसको ऊपर ठीक करने की कोशिश करते हैं। पर आपका कमेंट बहुत वैल्यूएबल रहता है हमारे लिए, बहुत वैल्यूएबल रहता है। मैं कई न्यूज़ वाले बोलते हैं कि नहीं नहीं यार, कमेंट ऐसे लोग देते रहे। मैं हर कमेंट के ऊपर पढ़ता हूँ, खुद पर्सनली पढ़ता हूँ। मैं as a as a chief editor भी हूँ इस चैनल का, तो मैं पर्सनली इसको पढ़ता हूँ, आपका कमेंट कि क्या आपने कैसे दिया, क्या किया। चलिए कैमरामैन के साथ मुझे दे इजाजत। जय हिंद, नमस्कार।